Hello parents, welcome back to my channel baby and mom lifestyle. Friends, आज हम बात करने वाले हैं अंडे के बारे में। बच्चों को अंडा खिलाना क्यों ज़रूरी होता है, किस एज में बच्चे को अंडा खिलाना स्टार्ट करना चाहिए और अंडे में कौन से ऐसे न्यूट्रिशंस होते हैं जो बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। तो ये सारी चीज़ें इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाली हूँ, तो वीडियो को देखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। फ्रेंड्स, आपने ये सुना ही होगा अंडे के बारे में, संडे हो या मंडे, सर्दी हो या गर्मी, रोज़ खाओ अंडे। जी हाँ, अंडा है ही इतना कमाल की चीज़ कि रोज़ अपनी डाइट में इसको शामिल करना बिल्कुल भी नहीं भूलना चाहिए। अंडा एक सुपर फूड है, इसे खाने से आपको protein, calcium, omega three fatty acid, ये सारे न्यूट्रिशंस एक ही चीज़ में मिल जाएंगे। तो अपने बच्चे की डाइट में अंडे को ज़रूर शामिल करिए। अंडे में प्रोटीन होता है जो बॉडी की जो मांसपेशियां होती हैं उनको स्ट्रॉन्ग बनाने का काम करता है। इसमें कैल्शियम होता है जो दांतों और हड्डियों को मजबूत बनाने में सहायक होता है। और अंडे में एक बहुत ही अच्छी खास बात यह है कि इसमें जो ओमेगा थ्री फैटी एसिड मौजूद होता है वो बॉडी में अच्छे कोलेस्ट्रॉल यानी कि एच डी एल बनाता है। आपको बता दें कि खाने पीने की बहुत कम चीज़ों में ये होता है जिनमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाए जाते हैं और अंडा उनमें से एक है। इसलिए आप अपने बच्चे की डाइट में अंडे को ज़रूर शामिल करें। फ्रेंड्स, अंडे में इतने सारे न्यूट्रिशंस होते हैं जो बच्चे के दिमाग के विकास के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होते हैं और आपके बच्चे को शार्प और स्मार्ट बनाते हैं। इसे आप किसी भी फॉर्म में दे सकते हैं, जैसे कि उबाल कर, ऑमलेट बनाकर या फिर एग भुर्जी बनाकर। इस तरीके से आप अपने बच्चे को खिला सकते हैं। ये अपने आप में एक कंप्लीट फूड है। इसका एक और भी फ़ायदा यह है कि अंडा बच्चों की जॉ लाइन और आँखों को मजबूत करता है। साथ ही ये बच्चों के वेट गेन में भी सहायक होता है। इसलिए आप अपने बच्चे को अंडा डेली खिलाइए और अंडे को उसकी डाइट में शामिल करिए। कई बच्चों को अंडे के सफ़ेद हिस्से से एलर्जी होती है। अगर आपके बच्चे के साथ भी ऐसा है तो एक बार डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लें। अगर एलर्जी नहीं है तो बच्चे को डेली अंडा ज़रूर खिलाइए। बच्चों को कच्चा अंडा कभी भी ना दीजिए, क्योंकि बच्चे के जो डाइजेशन होता है वो इतना अच्छा नहीं होता है कि बच्चा कच्चे अंडे को डाइजेस्ट कर पाए। तो उसको जब भी अंडा दीजिए तो पका कर दीजिए। और जब बच्चा आपका एक साल का कंप्लीट हो जाए, इसके बाद ही आप अपने बच्चे को एग देना स्टार्ट करिए। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा, कितना हेल्पफुल रहा, प्लीज़ कमेंट करके बताइए। अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, साथ ही साथ शेयर करिएगा।
और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। Thank you for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।